अब तक आपने सब्जेक्टिव पढ़ाई की आज जो आपका सब्जेक्ट है वो ओरल सब्जेक्ट है आज मैं आपको सिखाऊंगी जीके और जीके में हमारा सबसे पहला टॉपिक है कि जब भी आप किसी से मिलते हैं तो आपको उन्हें क्या कहना होता है तो हम दो तरिके के लोगों से मिल सकते हैं या तो वो जो हमसे छोटे हो या फिर वो जो हमसे बड़े हो तो प्ले क्लास आपको ध्यान रखना है कि जो लोग आपसे छोटे होते हैं यानि हमारे फ्रेंड्स या फिर जो हमारे छोटे बहन भाई होते हैं अगर आप उनको कहते ह तो या फिर है आप कैसे कहें हैं घेलो। घक्षा सिलो को में कुछ हम से नहीं है लेकिन जोμसे सक छूष कई होते हैं किंड वा कि वा सबस्क Two by a Times आफटरनून या गुडिबी जो भी टाइम चल रहा है उसके अगर सुबह यह तो आप कहेंगे गुड मॉनिग अगर दोपहर हो रही है तो आप कहेंगे गुड़ी बूश और यह आपके ड्यूटी बनती है कि जब भी आप सुबह उठते हैं तो आपके family में जितनी भी members है और बड़े members को आप greet करे good morning good morning और जब रात हो रही है तो यह आपके जिम्मेदारी है कि सोते समय आप अपनी family के सारे members को greet करे good night तो आज आपने सीखा कि जब हम किसी छोटे या किसी बड़े इसान से मिलते हैं तो हम उने क्या क्या कर बुलाएंगे साथी साथ आपको यह भी पता होना चाहिए कि अगर आपसे कोई पूछ रहे है कि आपका नाम क्या है तो आप उसे कैसे बताएंगे तो अगर मैं आपसे मि तो वो बच्चा बोलेगा my name is Riya किसी का नाम है शिवांश तो बोलेगा my name is शिवांश तो यह आपको ध्यान रखना है किसी को कैसे हमें विश करना होता है कैसे greet करना होता है साथ ही साथ हम अपना नाम दूसरे इंसान को कैसे बताते हैं तो parents यह अब आपके जिम्मेदारी है कि आप अपने बच्चे को यह oral घर में daily practice करा है जिससे आपका बच्चा समझ जाए कि जब वो स्कूल में आए तो उसे teachers को अपने साथ क्लास में इसको कैसे wish करना है और कैसे उनके साथ interact करना है कैसे बूलना मिलना है तो यही है आज की आ नहीं चीज़ों के साथ thank you